नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है technicalsarthi चैनल पर। आज मैं बताने वाला हूं कि आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से ही अपने रेल टिकट को कैसे बुक कर सकते हैं और आप टिकट को डिजिटली कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए हमें IRCTC rail connect app download कर लेना है। इसमें आपको अपनी एक आईडी बना लेनी है। इस ऐप की डाउनलोड लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब मैं आपको इस ऐप को ओपन करके दिखाता हूँ।
यहाँ पर मैंने प्ले स्टोर ओपन कर लिया है। यहाँ पर जैसे ही आप IRCTC लिखोगे, यहाँ पर सबसे पहला जो ऐप आ जाएगा उसी को आपको डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पर मैंने पहले से ही डाउनलोड कर रखा है तो मैं इसे बस ओपन कर लूँगा। इसके बाद यहाँ पर कोविड का एक अलर्ट दिया गया है जिसे हमें ओके करके हटा देना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर टिकट बुक करने के लिए प्लान माई जर्नी पे क्लिक कर सकते हो। इसके बाद आपका टिकट यदि बुक है पहले से, उसको यहाँ पर माई बुकिंग पे क्लिक करके चेक कर सकते हो। यहाँ पर पीएनआर इंक्वायरी वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपनी टिकट की स्टेटस चेक कर सकते हो। इसके बाद रिफंड हिस्ट्री पे क्लिक करके अपना यदि कोई टिकट का रिफंड आपको मिलना है तो वो चेक कर सकते हो। इसके अलावा कैंसिल टिकट का एक ऑप्शन दिया गया है, इस पर क्लिक करके यदि आपको अपना टिकट कैंसिल करना है तो वो भी कर सकते हो। टिकट बुक करने के लिए हमें प्लान माई जर्नी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको फ्रॉम वाले ऑप्शन में अपना स्टेशन सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आप टाइप करके अपना स्टेशन सेलेक्ट कर सकते हो। मैंने यहाँ पर फ्रॉम में अपना स्टेशन डाल दिया है और टू में भी अपना स्टेशन आप सेलेक्ट कर सकते हो, या फिर यहाँ पर टाइप करके अपना स्टेशन, उसके बाद अपना स्टेशन सेलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद जो क्लास है इसमें आप ऑल क्लासेस रहने दीजिए। इसमें काफ़ी सारी आप देखेंगे यहाँ पर second class, first class, sleeper, AC, AC में भी काफ़ी सारे इसमें ऑप्शंस है, लेकिन हमें ऑल क्लास ही सिलेक्ट रखना है। इसके बाद कोटा जो दे रखे हैं इसमें काफ़ी सारे ऑप्शन है, जनरल, लेडीज़, तत्काल, लोअर बर्थ, सीनियर सिटीज़न, लेकिन हमें यहाँ पर जनरल ही सिलेक्ट करके रखना है। इसके बाद यहाँ पर कैलेंडर वाला ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पर हमें अपनी डेट सेलेक्ट कर लेनी है। यहाँ पर मैं एक जनवरी सेलेक्ट कर लेता हूँ। बस सर्च ट्रेन्स पे क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार से काफ़ी सारे ट्रेन, उनके नंबर, उनका नाम यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। मुझे यहाँ पर एक चेक करना है, जैसे सेकंड क्लास का मैं इस ट्रेन का चेक करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो वेटिंग में दे रखा है। यदि एक जनवरी को आपको बुक करना है, तीन जनवरी को आपका अवेलेबल टिकट है। हम कोई अन्य ट्रेन देखते हैं, यहाँ पर दूसरी ट्रेन देखते हैं, इंदौर एक्सप्रेस। इसका सेकंड क्लास का हम टिकट चेक करें तो यहाँ पर टिकट अवेलेबल है। यहाँ पर टिकट बुक करने के लिए हमें बस उसको सिलेक्ट कर लेना, उसके बाद पैसेंजर डिटेल्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना।
इसके बाद I agree पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आप दोबारा अपनी डिटेल्स चेक कर सकते हो। नीचे यहाँ पर हमारे पास ऐड पैसेंजर वाले में ऐड न्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर हमें अपना नाम फिल कर देना है। उसके बाद अपनी एज फिल कर देनी है। इसके बाद जेंडर सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद ऐड पैसेंजर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर पैसेंजर का नाम तो हमने फिल कर दिया है। उसके बाद हमें नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर हमें एड्रेस मेंशन करना है। इसके बाद आपका ट्रेवल इंश्योरेंस में नो पे क्लिक कर देता हूँ और हमें रिव्यू जर्नी डिटेल्स पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप अपनी डिटेल्स को दोबारा से वेरीफाई कर सकते हैं। इसके बाद हमें नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर जो कैप्चा कोड दे रखा है उसे यहाँ पर फिल कर देना है। कैप्चा कोड फिल करने के बाद प्रोसेस टू पे पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर हमें काफ़ी सारे पेमेंट का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर मल्टीपल पेमेंट ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पर आप देखेंगे हमारे पास काफ़ी सारे ऑप्शन अवेलेबल है। यहाँ पर मैं पेटीएम वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दूंगा और इसे पे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दूंगा। इसके बाद हम यहाँ पर अपने नंबर डाल के एंटर कर देंगे। इसके बाद हमारे फ़ोन पे एक ओटीपी आएगा, उसे भी यहाँ पर एंटर कर देना है। यहाँ पर ओटीपी फिल करने के बाद वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमें पे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब हमें अपना पेटीएम ऐप ओपन करके IRCTC का जो पेमेंट पेंडिंग है उसे पे कर देना है।
यहाँ पर पेटीएम ऐप को ओपन करते ही पेमेंट करने के लिए हमारे सामने यहाँ पर एक इंटरफेस आ जाएगा। हमें यहाँ पर पे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमें अपना यूपीआई पिन एंटर कर देना है।
यहाँ पर पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद हमें वापस उसी ऐप पर चले जाना है। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि ऐप को क्लोज नहीं करना है, ना ही आपको अपना बैक बटन प्रेस करना है। यहाँ पर कुछ टाइम वेट करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें आप देखेंगे कि हमारा जो टिकट है वो confirm हो गया है। यहाँ पर हम अपना डेट, टाइम सब कुछ चेक कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आपको टिकट डिजिटली डाउनलोड करना है तो उसके लिए हमें डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर कुछ इस प्रकार से हमारा जो टिकट है वो डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पर माई फाइल्स में जाके जैसे आप फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपका टिकट आपको डाउनलोड किया हुआ मिल जाएगा। इसका हमें प्रिंट आउट लेने की आवश्यकता नहीं है। आप भी अपना रेल का टिकट आसानी से बुक कर सकते हैं। दोस्तों, IRCTC app में यदि आपको कोई समस्या आए या कोई एरर देखने को मिले तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.